दोस्तों, क्या आपको अपने kotak Mahindra Bank के atm card से Online Payment करने में दिक्कत आ रही है? क्या आपको किसी वेबसाइट में या किसी ई कॉमर्स साइट में जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन, स्नैपडील या किसी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए कार्ड से पेमेंट करते वक्त आपका पेमेंट फेल हो जा रहा है या पेमेंट नहीं हो पा रहा है, या फिर atm card के द्वारा किसी को ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करने पर आपका पेमेंट फेल हो जा रहा है? तो आज का ये video आप ही के लिए है, क्योंकि आज की इस video me मैं आपको इन सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, जिसके बाद आपका atm card बिल्कुल ठीक हो जाएगा और उसके बाद आप अपने kotak Mahindra Bank के atm card से किसी को भी कहीं भी और कभी भी ऑनलाइन पैसे दे सकते हैं या पेमेंट कर सकते हैं। तो इन सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूं। video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, दरअसल हम अपने kotak Mahindra Bank के atm card का इस्तेमाल Online Payment या ई कॉमर्स साइट में पेमेंट करने के लिए इस वजह से नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इसका एक ही वजह है कि हमारे पास जो atm card है उसका ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का फीचर डिसेबल्ड है और जब तक हम उसे इनेबल नहीं करते हैं तब तक हम अपने atm card का इस्तेमाल ई कॉमर्स साइट में या फिर किसी को या किसी वेबसाइट में Online Payment करने के लिए नहीं कर सकते हैं। और इसे कैसे इनेबल किया जाता है, चलिए मैं आपको अपने फ़ोन में करके बताता हूँ।
तो दोस्तों, अपने kotak Mahindra Bank के atm card के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का फीचर इनेबल करने के लिए आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले kotak Mahindra Bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप को ओपन कर लेना है। इसे ओपन करते ही दोस्तों आपके मोबाइल में सबसे पहला स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आ जाना है। दोस्तों यहाँ पे आपको कार्ड का सेक्शन दिखाई देगा। इस कार्ड वाले सेक्शन में यहाँ पे एक डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो आपका नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब इस पेज में दोस्तों आपको यहाँ पे एक कार्ड कंट्रोल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको उस कार्ड कंट्रोल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही ये आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा, तो आपको अपना एम पिन डाल के या फिर अपना फिंगरप्रिंट लगा के इसे लॉगिन कर देना है दोस्तों। लॉगिन होते ही दोस्तों आपका नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि मेरा जो atm card है, kotak Mahindra Bank का जो atm card है, उसमें ई कॉमर्स और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का जो फीचर है वो डिसेबल्ड है। यानी कि मैं अपने atm card से किसी भी वेबसाइट में या फिर किसी ई कॉमर्स साइट में ट्रांजैक्शन या पेमेंट नहीं कर सकता हूँ अपने atm card से। इस तरीके से आपका भी जो atm card का ये ई कॉमर्स और ऑनलाइन का जो फीचर है वो डिसेबल्ड होगा दोस्तों। इसी कारण से आप अपने atm card से ई कॉमर्स साइट में पेमेंट करने में या फिर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने में आपका जो पेमेंट है वो फेल हो जा रहा है दोस्तों। इसके साथ ही यहाँ पे टोकनाइज्ड का फीचर और कॉन्टैक्टलेस फीचर जो है वो भी डिसेबल्ड है दोस्तों। हालांकि ये दोनों उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन ई कॉमर्स और ऑनलाइन का जो फीचर है वो हमारे लिए ज़रूरी है दोस्तों, इसलिए उसे इनेबल करना ज़रूरी होगा। एक और ज़रूरी बात दोस्तों कि अगर आपके पास एक से ज़्यादा kotak Mahindra Bank का atm card है तो आपको पहले जिस atm card से आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं और जिसका ई कॉमर्स और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का फीचर इनेबल करना चाहते हैं तो पहले उस atm card को यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल यहाँ पे मेरे पास एक ही atm card है, इसलिए ये पहले से सिलेक्टेड है। तो यहाँ से इस तरीके से अपना atm card सेलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों उसके बाद आपको अपना जो फीचर है वो इनेबल और डिसेबल करना है। तो इस तरीके से आपको ई कॉमर्स और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वाले फीचर को यहाँ से इनेबल कर देना है दोस्तों। और नीचे के दो वाले उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए आप चाहे तो उसे इनेबल करें या फिर नहीं भी कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे इंटरनेशनल यूज़ के लिए भी इनेबल और डिसेबल करने का फीचर दिया हुआ है दोस्तों। अगर आप अपने atm card को इंटरनेशनली यूज़ करना चाहते हैं तो आपको सिंपल यहाँ से इसे इनेबल कर देना है। हालांकि मुझे फ़िलहाल इसका ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं इंटरनेशनल वाले फीचर को यहाँ पे डिसेबल ही रहने देता हूँ। जो मेरे लिए ज़रूरी था ई कॉमर्स और ऑनलाइन, और उसे मैंने इनेबल कर दिया। इस तरीके से आपको भी अपना फीचर को इनेबल और डिसेबल करना है यहाँ से। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद अब आपको नीचे एक कंफर्म बटन दिख रहा होगा रेड कलर के बॉक्स में, तो आपको सिंपल इस कंफर्म वाले बटन पे प्रेस कर देना है। जैसे आप इस कंफर्म वाले बटन पे प्रेस कीजिएगा दोस्तों तो आपका नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन होगा। यहाँ से आपको चेक कर लेना है कि कंफर्म योर चेंजेस, यानी कि क्या क्या चेंज आप कर रहे हैं अपने atm card में, वो यहाँ पे डिटेल दिखा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ई कॉमर्स और Online Payment का जो फीचर है उसे इनेबल किया है, तो वही चीज़ यहाँ पे मुझे बता रहा है दोस्तों। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपने क्या क्या चेंज कर रहे हैं अपने atm card में। इतना करने के बाद अब आपको नीचे कंफर्म वाले बटन पे दोबारा से क्लिक कर देना है। इस कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करते ही दोस्तों आपका जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। आप अपने kotak Mahindra Bank के atm card में जो जो चेंजेस किए हैं दोस्तों वो सब कुछ सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि मैंने जो फीचर इनेबल किया था वो सक्सेसफुली हो गया है। बस इतना करने के बाद दोस्तों आप कहीं भी किसी को भी कभी भी Online Payment कर सकते हैं अपने atm card से और किसी भी ई कॉमर्स साइट में आसानी से पेमेंट कर सकते हैं, या फिर सब्सक्रिप्शन लेना हो या ऐप्स खरीदना हो या फिर कहीं पे भी आपको Online Payment करना हो, आप अपने atm card से सक्सेसफुली कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये video आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी हो तो video को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दे और इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल Technical Simra को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगले video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।